नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। सो, लगता है कि वेस्टर्न मीडिया से इंडिया की तरक्की देखी नहीं जाती और इसीलिए एक बार फिर से उन्होंने कुछ ऐसी रूमर्स को फैलाना शुरू कर दिया है जिसके तहत वो ये कह रहे हैं कि इंडिया का जो पहला semiconductor मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बनने वाला था गुजरात में, जो कि वेदांता और फॉक्सकॉन का जॉइंट वेंचर होने वाला था, भारत सरकार उस प्लांट के लिए फंडिंग को डिनाई करने वाली है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाला जो आर्टिकल है ब्लूमबर्ग में सबसे पहले सामने आया था और ये आर्टिकल आज से दो दिन पहले सामने आया था, जिसमें कि they have mentioned billionaire's chip dreams stymied as India set to deny funding. इसका सबटाइटल देखिए, इन्होंने लिखा हुआ है कि Vedanta-Foxconn venture is struggling to qualify for incentives और इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इसको फंडिंग डिनाई करी जाएगी। केवल एक आर्टिकल नहीं, उसके बाद एक और आर्टिकल सामने आया था जो कि अगेन ब्लूमबर्ग में ही आया था, जिसमें बताया गया था कि पीएम मोदी की 24 बिलियन डॉलर का जो मैन्युफैक्चरिंग का पुश है, it is stuck on the assembly line. और इस आर्टिकल में तो इन्होंने केवल वेदांता फॉक्सकॉन वाले semiconductor plant को टारगेट नहीं किया, बल्कि इंडिया में होने वाले जितने भी मेगा प्रोजेक्ट्स हैं जो कि मैन्युफैक्चरिंग के साथ संबंधित हैं, उन सभी को निशाने पे लिया गया था। बात करेंगे कि क्या-क्या रीजनिंग इनके द्वारा दी गई है, ऑल्सो इस चीज को लेकर क्लैरिफिकेशन भी ऑफर कर दी गई है, वो क्लैरिफिकेशन आखिरकार क्या है वो भी आपके साथ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध, मुझे फॉलो करने के लिए यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से फॉलो कर सकते हैं। ऑल्सो लेक्चर की पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक में अवेलेबल करवाई गई है, वहां पर जाकर के आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों बताना चाहूंगा कि अग्निपथ बैच में इतनी एनरोलमेंट्स मिलने की वजह से हमने इसकी एनरोलमेंट को एक्सटेंड कर दिया है। सेवेंथ जून तक आपके लिए एनरोलमेंट्स ओपन है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है आप ज्वाइन कर सकते हैं। ध्यान रखिए इसमें आपको एनरोल करते टाइम मेरा कूपन कोड ANIUPSC इस्तेमाल करना है, तभी जाकर के आपको इसमें मैक्सिमम डिस्काउंट अवेलेबल करवाया जाएगा। That is eight thousand rupees का आपको ये फाइनल कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। इसी कोर्स के तहत, इसी बैच के तहत मेरे द्वारा आपको कंप्लीट फिजिकल ज्योग्राफी भी अवेलेबल करवाई जाएगी, जिसकी क्लासेस बाय the way 16 जून से शुरू होने वाली हैं। तो अभी से एनरोल कर लीजिए सो that आप कोई भी लाइव क्लास को मिस ना करें। और ये बैच हिंदी में भी अवेलेबल है, जो कि बाय the way 15 जुलाई से शुरू होगा। और हमने सेपरेट बैचेस भी अवेलेबल करवाए हैं, यदि आप लोग सीसैट परचेज करना चाहते हैं या यदि आप लोग केवल एनसीईआरटी बैच को परचेज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। ये वाला बैच मात्र पच्चीस सौ रुपए का है और एनसीईआरटी बैच जो है वो मात्र पांच हजार रुपए का अवेलेबल करवाया गया है। अगेन एनरोल करते time please use the coupon code ANIUPSC. All right, so पिछले साल सितंबर 2022 की आपको खबर याद होगी, जब ये बहुत ज्यादा सुर्खियों में आया था कि किस तरीके से गुजरात ने महाराष्ट्र को हरा दिया in order to win the Vedanta Foxconn 22 billion dollar project. ये दोस्तों इंडिया का पहला और सबसे बड़ा semiconductor मैन्युफैक्चरिंग प्लांट था जो कि आने वाला था in the state of Gujarat. 22 billion dollar का बड़ा निवेश यहां पे अनुमान लगाया गया था। इसमें दो बड़ी कंपनीज, वेदांता आपने नाम सुना होगा, काफी बड़ी माइनिंग कंपनी है, अलग-अलग तरह के मिनरल्स की माइनिंग में लगी हुई है और काफी बड़ा जायंट भी है ये। और उसके अलावा फॉक्सकॉन का भी आपने नाम सुन रखा होगा, ये दोस्तों ताइवान की कंपनी है जो कि बेसिकली एप्पल आईफोन्स की असेंबली में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। और इन दोनों ने मिलकर के पार्टनरिंग करी थी। They have Vedanta has partnered with Foxconn through a 60-40 joint venture, जिसके चलते ये एक integrated display and semiconductor fabrication ecosystem को भारत में बनाने वाले थे। बल्कि इस साल फरवरी 2023 में इन्होंने ये भी अनाउंस कर दिया था कि हमारी साइट कौन सी होने वाली है। इन्होंने बल्कि ये बताया कि हम लोग गुजरात में जो धोलेरा का इंडस्ट्रियल रीजन है, स्पेशल इंडस्ट्रियल रीजन है, वहां पर जाकर के बेसिकली हम लोग इस प्लांट को सेटअप करने वाले हैं, क्योंकि ये काफी बड़ा निवेश था, इसीलिए फाइनलाइज करने में समय लिया गया था। इसमें जो निवेश दोस्तों होने वाला था वो लगभग 1.5 लाख करोड़ के आसपास का निवेश होने वाला, तो इसमें जल्दीबाजी करने का कोई भी सेंस नहीं था, इसीलिए they took their time and they finalize Dholera as the final place. Now होता क्या है कि आज से 2-3 दिन पहले ब्लूमबर्ग ये खबर पेश कर देता है कि इंडिया इस प्लांट को फंडिंग डिनाई करने वाला है। और इनकी रीजनिंग देखिए, वो भी आपको बताऊंगा। इन्होंने कहा दी अथॉरिटीज आर लाइकली, ये लाइकली वर्ड जो है पूरे आर्टिकल की ये नींव इसी पे टिकी हुई है। दे आर सेइंग कि likely to inform the venture between Vedanta and Taiwan Foxconn that it won't get the incentives to make 28 nanometre chips. ये वाला ये रिपोर्ट ने कहा है कि आपको जो 28 नैनोमीटर की चिप्स आप लोग यहां बनाने वाले हैं, बाय द वे ये इस प्लांट में 28 नैनोमीटर एंड 40 नैनोमीटर की दो तरह की semiconductor चिप्स को मैन्युफैक्चर करने की बात हुई थी। इन्होंने कहा कि आपको 28 नैनोमीटर चिप्स बनाने के लिए जो इंसेंटिव्स है ना वो नहीं मिलने वाले हैं। और इसी आर्टिकल ने यह भी कहा कि neither of the two collaborators have significant chip making experience and the project is yet to find a technology partner. तो ये कुल मिला के दो बड़े कारण इन्होंने दिए कि एक तो आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है और दूसरा आपको कोई भी टेक्नोलॉजी पार्टनर नहीं मिल रहा है और licence manufacturing grade technology partner नहीं मिल रहा है, इसीलिए आपको यहां पर ये फंडिंग डिनाई होने वाली है। नाउ ये टोटली बेबुनियाद है बिकॉज असल में ऐसा कुछ भी कहीं पर भी मेंशन नहीं है। इन्होंने अगेन ये कहा कि the ventures application seeking billions in government subsidies has not met the criteria set by the government, और इसीलिए इनको सब्सिडी नहीं मिलने वाली है। आपको मालूम होगा कि भारत सरकार के द्वारा यह भी ऐलान किया गया था कि अगर कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट आता है जिसके तहत semiconductor की मैन्युफैक्चरिंग होती है तो इंडियन गवर्नमेंट भी वहां पे सब्सिडीज अवेलेबल करवाने वाली है। और वहीं पे इन्होंने कहा कि आपके पास कोई टेक्नोलॉजी पार्टनर अवेलेबल नहीं है, कोई manufacturing grade technology licence available नहीं है, तो इसीलिए आपके लिए ये फंडिंग को डिनाई किया जाएगा।
ये आर्टिकल केवल शुरुआत थी, एक और बड़ा आर्टिकल सामने आया था जिसमें कि ये सेम चीज कही गई थी। अगेन इन्होंने कहा, इन्होंने तो बल्कि इस आर्टिकल में यह भी कहा कि वेदांता जो है वो एक जंक रेटेड माइनर है, मतलब कि उसकी जो रेटिंग है वो बहुत खराब चल रही है और उसके ऊपर बहुत सारा लोन है जो कि उसको हर तिमाही में पे करना होता है। अगर वो इतना बड़ा लोन पे नहीं करेगा तो वो आखिरकार इतना बड़ा निवेश भारत में किस बेसिस पे करेगा। इनफैक्ट जो ये वाला आर्टिकल है, अगर आपको समय लगे आप जाकर के पढ़िएगा, इसमें इन्होंने ऑलमोस्ट भारत के हर मेजर मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट को निशाने पे लिया है। इन्होंने ये तक कहा कि पीएलआई स्कीम एक फेलियर है, इवन जो बड़े-बड़े मैन्युफैक्चरिंग प्लान्स हैं भारत के वो सही से काम नहीं कर रहे हैं। नाउ ये सारी की सारी बातें वेस्टर्न मीडिया के द्वारा पेश करी गई थी। What happens now? Next day ही इटसेल्फ Vedanta-Foxconn के जो सीईओ हैं मिस्टर डेविड रीड, ये बाय द वे एक जॉइंट वेंचर बनाया गया है Vedanta-Foxconn का, तो उस जेवी के जो सीईओ हैं डेविड रीड, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब बेकार की रूमर्स हैं जो कि फैलाई जा रही हैं। ये देखिए, इन्होंने कहा that the setting up of the chip plant is progressing as per the schedule and that Foxconn has already recruited 200 से 400 इंजीनियर्स फॉर द प्रोजेक्ट, मतलब कि इतने सारे इंजीनियर्स फॉक्सकॉन के द्वारा रिक्रूट हो चुके हैं। इतना ही नहीं, इन्होंने बल्कि यह भी बता दिया कि कौन से कौन से फर्म्स के साथ हमने टेक्नोलॉजी अग्रीमेंट्स ऑलरेडी कर लिए हैं। 28 नैनोमीटर चिप्स के लिए इन्होंने बताया कि एक कंपनी है जिसका नाम है आईमेक, जो कि आर एन डी ग्रुप है based in Belgium and Netherlands, जिसको लेकर हमने ऑलरेडी पार्टनरशिप कर ली है। और जो दूसरा 40 एनएम वाली हमारी चिप है उसको लेकर भी हमने पार्टनरशिप कर ली है, लेकिन उस कंपनी का नाम मैं नहीं बता सकता बिकॉज अभी एक नॉन डिस्क्लोजर अग्रीमेंट हमने साइन किया हुआ है। तो दोनों ही चिप्स को लेकर टेक्नोलॉजी पार्टनर भी अवेलेबल है, हायरिंग भी चल रही है। और इन्होंने साथ में यह भी कहा कि मेरा जो बोर्ड है, मतलब डेविड रीड का जो पूरा का पूरा टीम होने वाली है, उसमें भी इन्होंने कहा कि 11 से 12 लोग हैं, जिसमें ऑलरेडी 6 लोगों को हम लोग हायर कर चुके हैं। We are not stopping regardless of what is happening. In fact my entire week was spent hiring people. We are constantly in touch with the government and the authorities, और हमने ये सारा का सारा प्रोसेस पाइपलाइन में डाला हुआ है। टॉकिंग अबाउट जो वेदांता को लेकर बात कही गई है दोस्तों, परसों की ही खबर है, अगेन वेदांता ने इस चीज की क्लैरिफिकेशन दे दी है कि उनकी जो Q1 को लेकर डेट ऑब्लिगेशन थी वो उन्होंने ऑलरेडी क्लियर कर दी है। अभी Q1 खत्म होने में समय है, इन्होंने कहा कि हमारी डेट ऑब्लिगेशन खत्म हो चुकी है। बल्कि यही जो वेस्टर्न कंट्रीज में आने वाली रेटिंग एजेंसीज होती हैं, इन्होंने ये कहा है वी थिंक वीआरएल यानी कि Vedanta Resources Limited still has multiple funding avenues to tap on to, these include share pledges and dividend upstreaming. इतना ही नहीं, कल ही की खबर है, वेदांता ने बल्कि साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर का फंड रेज भी किया है।
नाउ इसमें कोई दो राय नहीं कि वेदांता की हालत जो है वो थोड़ी टाइट चल रही है, बट ऑलमोस्ट सभी कंपनीज के हालात ज्यादा अच्छे नहीं चल रहे हैं because of the economic situation. लेकिन वेदांता उसके बावजूद भी अपनी डेट ऑब्लिगेशन को क्लियर कर चुका है। 1.7 बिलियन डॉलर की डेट ऑब्लिगेशन इन्होंने क्लियरली यहां पे साफ कर दी है और बल्कि ये और फंड्स को भी रेज कर रहे हैं। नाउ कंप्लीटली ये कहा जा सकता है कि जो भी रिमार्क्स वेस्टर्न मीडिया में आए हुए आर्टिकल्स दे रहे हैं ये कंप्लीटली बेसलेस हैं। और ये पहली बार नहीं हुआ, जस्ट पिछले महीने की ही तो बात है, वेस्टर्न मीडिया ने कहा कि इंडिया रशिया ने अपनी नेगोशिएशन को सस्पेंड कर दिया है to settle trade in the Indian rupee. उस चीज को लेकर भी इंडिया ने बाद में कहा कि ये सब बेकार की बातें हैं, India rubbishes western media claims about suspension of talks on the rupee trade, कि ये बिल्कुल बेबुनियाद हैं, ये कंप्लीटली बेसलेस क्लेम्स हैं जो कि ये पश्चिमी मीडिया के द्वारा दिए गए हैं। दोस्तों आपकी इस पे क्या राय है, मैं डेफिनेटली जानना चाहूंगा कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि अगर आपने pathfinder की Prelims टेस्ट सीरीज को चेकआउट नहीं किया है प्लीज चेकआउट कीजिए, मात्र 3000 में अवेलेबल है और Mains टेस्ट सीरीज मात्र 2500 में अवेलेबल करवाई गई है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.